मंगल भवन अमंगल हारी, दरबहुंसु दसरत अजिर बिहारी, राम सिया राम सिया राम जै जै राम इस चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म आदिपुरस के मेकर्स ने इसका बैतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है फिल्म के टीजर और फर्स लुक पोस्टर में जो गलतिय की गई थी, उन सभी को सुधारते हुए भव सिनेमा की एक सांदार जलग दिखाई गई है इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए VFX, इफेक्स के जरिये भारतिय सभीता के इतियास की सबसे महान गाथा रामायन को फिल्मी अंदाज में सादर सरधांजली दी गई है हर किरदार को एक नए सिरे से बहुत बारिकी से गढ़ा गया है जो की धार्मिक भावनाओं के अनुकूल लगता है फिल्म आदिपुरुस के 3 मिनट 19 सेकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की अवाज के साथ सुरू होता है इस किरदार को मराथी अभीनेता देवदत नाग ने किया है खनुमान जी एक गुफा में बैट कर ध्यान करते हुए हमें भगवान सृरी राम से परिचित कराते हैं इस दोरान सृरी राम सीता जी लक्षवन के किरदारों की जलग दिखाए जाती है फिल्म में अभिनित्री कृति सैनन ने सीता जी का और अभिनिता सनी सिंग ने लक्षमन का किरदार निभाया है इसके बाद रावन का किरदार कर रहे अभिनिता सैफ अली खान की आवाज गुंजती है वह कहते हैं भिक्छा देही भिक्छा देही सबरी और राम के अदभुत शण को भी ट्रेलर में सामिल किया गया है स्री राम सबरी से कहते हैं हम जन्म से नहीं बलकि कर्म से छोटे या बड़े होते हैं फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाये जा रहे हैं पहले सीन में दर्सकों को हनुमान जी की सक्ति से परीचे कराया जाता है उनको संजीवनी के लिए परवत उठाय उड़ते हुए दिखाया जाता है अंगत को स्री राम के दूत में स्री लंका जाते दिखाया जाता है वह माता सीता से मिलते हैं जहां वो कहती है रागों ने मुझे पाने के लिए सिव धनुस तोड़ा था अब उन्हें रावन का घमंड तोड़ना होगा हनुमान को लंका धन करते हुए भी दिखाया जाता है गार्दो अहंकार की छाती में विजई भगवा धज स्री राम के इस उद्गोस के साथ युद्ध का विगुल बज जाता है राम की सेना लंका पर चड़ाई कर देती है यह कहना बिलकुल गलत नहीं होगा कि ओम रावत और उनकी टीम ने इस मामले में एक नई लकीर खीची है भगवान राम की विभिन भावनाव को चित्रित करते हुए परियुक्त भासा और शब्दों का चैन सावधानी से किया गया है जब वह क्रोधित होते हैं विनम्र होते हैं प्यार करते हैं तो हर समवाद उनके व्यक्तित की एक अलग पक्ष को दिखाता है इसमें एक शमा से लेकर प्रतिशोद तक की असंक भावनाई चुपी हुई है फिल्म में प्रभास सरद केलकर और मनोज मुंतस की तिकड़ी का कमाल साफ नजर आ रहा है मनोज के लिखे गए सब्द सरद की आवाज और प्रभास का औरा इसे भववे बना रहा है बाहु बली के बाद दूसरी बार सरद पैन इंडिया सूपर स्टार प्रभास के लिए अपनी आवाज दे रहे हैं निश्चित तौर पर इसका फाइदा मिलने वाला है सबसे बड़ी बात इस फिल्म के मेकर्स ने उनके सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वज़े से लोग नाराज थे जितना संभव हो पाया है उन्होंने इसे वास्तविक दिखाने की कोसिस की है यही वज़ा है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर में अपनी गलतियां सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप दो लिये हैं इसकी भविता बड़े पर अधिक दिखती है खास कर 3D में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है तो कैसे लगी आपको हमारी यह डिटेल रिव्यू इस ट्रेलर के बारे में आप हमें कमेंट करके बताएं और अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो इस वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही बॉलिवूड से रिलेटेड अप्टेट के लिए आप हमारे आप अपने यूट्यूब चैनल बोल बॉलिवूड को सब्सक्राइब भी करें दोस्तो तब तक के लिए आप अपना ख्याल अपन्सान हे हो रिलेटेग के लित अरणेबूड अजलेफया जाओट के लिए और यूटर Areश करें अरेटेटेटेग को वीडियो अरे इंदीक अपना में आपके लिए्यूड को मैंने अंच्छी जार अगू से रिलेटshire इंपके अपना शरता हिसे बूलिएजा इंचिती